हेलो फ्रेंड्स, आपका M. K CLASSES में फिर से स्वागत है। देखिए, आपके सामने जो कुछ क्वेश्चन हैं और वे क्वेश्चन ऐसे हैं, वे हर गवर्नमेंट जॉब में एग्जाम में पूछे जाते हैं। और जो स्टूडेंट मेरे इस चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। देखो, जो उसमें पहला क्वेश्चन दिया हमें नौ सौ निन्यानवे सही अट्ठानवे बटे निन्यानवे और गुना में सौ। तो ऐसे क्वेश्चन जो है ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करते हैं बच्चों को। तो आपको देखो इसके शॉर्ट ट्रिक देखना है तो करते किस तरीके से। देखो, जब भी हमें सवाल इस तरह का सवाल दिया हुआ हो, जो हमें बटे में जो संख्या दी होती है, बटे में संख्या, वो कोई सी भी संख्या दी हो, कैसी भी संख्या दी हो, तो आप उस संख्या को लिख लो, बटे वाली संख्या को, ठीक है ना। उसके बाद जो हमें शुरू में जितनी भी शुरू में नौ नौ के दिए हैं, बाद के नहीं, हमें शुरू वाले जितने भी शुरू वाले हमें नौ नौ के दिए उतनी लगा दो उस संख्या के पीछे जीरो, ठीक है। और उसके बाद जो हमारी जो ये बटे में जो संख्या थी अट्ठानवे बटे निन्यानवे, इन दोनों का हमेशा उन संख्याओं का हमें क्या अंतर इसमें से घटाना होगा, ठीक है। जब हम इसमें से संख्या को घटाते हैं तो हमारा इससे ये कट जाती है, ठीक है। तो अब आप जो हमारा आंसर इसमें बचा वो बचेगा नाइन एट ट्रिपल नाइन, इसका आंसर बचेगा दोस्तों, ठीक है। ये इसकी शॉर्ट ट्रिक है। इस तरह का क्वेश्चन जैसे कभी कभी भी आए तो आपको ऐसे ही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें भी ऐसी है ना, तो जो बटे में हमें जितनी संख्या दी है, जो भी दी है उसे लिख लो, ठीक है। और जितने भी शुरू में हमें नौ नौ के दिए हैं, जितने भी दिए हैं, ये सिर्फ वहीं पे लगेगा जब नौ नौ का हो फंडा, तो जितनी नौ नौ के उतनी लगा दो जीरो, और इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, नौ सौ पचानवे बटे नौ सौ निन्यानवे का चार का अंतर हो जाएगा ना, और ये इससे हमारी संख्या कट हो जाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा वो हमारा कितना आ जाएगा, nine nine eight triple double nine और सिक्स, ठीक है ना। ये इसका आंसर हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बटा पाँच, एक बटे पाँच को तो आप ऐसे ही रखो और प्लस जो बटे में संख्या दी उसे रखो ऐसे ही, ठीक है। तो चार सौ पचानवे और जितने शुरू में नौ नौ के उतने लगा दो इसमें जीरो, और इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा एक, और बटे में देखो जब हम इसको इससे काट देंगे तो कितनी बार कट जाएगा, पांच बार कट जाएगा। तो इन दोनों का एलसीएम जो होगा वो कितना होगा, पाँच हो गया, इस पाँच से ही खत्म तो कितना होगा वन, और फिर प्लस पाँच से पाँच खत्म कितना हो गया हमारा, ये हो गया उनचास पचास और डबल जीरो और माइनस का वन। देखो इससे ही कट जाएगा ना, तो हमारा क्या बचा, उनचास पचास और डबल जीरो बटे में हमारा फाइव, नौ पंजे पैंतालीस और नौ पंजे पैंतालीस, जीरो जीरो जीरो, हमारा इसका निन्यानवे हज़ार इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब इसको हम इस तरीके से नहीं कर सकते। देखो इसको हम कैसे करेंगे, ये जो नौ सौ निन्यानवे है इसके यहाँ पे हमने प्लस लगाया, प्लस लगा दिया, इसको नौ सौ निन्यानवे और बटे कितना एक हज़ार, तो इसे लिख सकता हूँ ना मैं, लिख सकता हूँ, और गुना में हमने सात ही रखा, तो इस सात की गुना जो है इस नौ में करो, कितना हो गया नौ, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ को तीन का हासिल लगे छः, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ और छः कितना हो गया उनसठ, नौ सत्ते तिरसठ अच्छा उनसठ। तो जैसे गुना करके इसमें नौ सौ निन्यानवे इतना आया, तो ऐसे इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा सिक्स डबल नाइन थ्री और बटे में कितना हमारा एक हज़ार। तो इस वाले भाग को क्या मैं इस तरह से नहीं लिख सकता कि उनसठ तिरानवे प्लस का इसमें से छः हमने यहाँ पे सही में निकाल लिया और प्लस दो तो नौ सौ तिरानवे बटे एक हज़ार, इस तरह से कर सकता हूँ ना। अब मैं इन दोनों भाग को क्या कर देता हूँ, जोड़ देता हूँ, ठीक है ना। मैं देखो इन दोनों भाग को मैंने इसको इसमें से क्या छः प्लस का नौ सौ तिरानवे बटे एक हज़ार, तो इसकी जब क्रॉस गुना करेंगे तो कितना होगा छः हज़ार और प्लस का कितना नौ सौ तिरानवे और बटे कितना होगा छः हज़ार नौ सौ तिरानवे बटे एक हज़ार। तो इन दोनों भाग को मैंने जोड़ दिया तो कितना हो गया हमारा सिक्स नाइन नाइन और नाइन से नौ सौ तिरानवे बटे एक हज़ार इसका हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक परीक्षा में एक विद्यार्थी को किसी संख्या का तीन बटे चार ज्ञात करना था, त्रुटिवश उसने उस संख्या का तीन बटे चार ज्ञात किया, तीन बटे चौदह, हाँ तीन बटे चौदह है दोस्तों, और ज्ञात किया जो सही उत्तर से एक सौ पचास अधिक था, तो वह संख्या क्या है। तो जितना भी हमारा उत्तर जितना भी कम या अधिक है उसे आप ऊपर रख दो, और ठीक है ना, और बड़ी को छोटी संख्या में से आप अंतर करके इसको भाग कर दो। तो तीन बटे चौदह में से तीन बटे चार में से तीन बटे चौदह हमने जो घटाया तो कितना एक सौ पचास तो ऊपर आ गया। अब देखो इन दोनों का जो हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा अट्ठाईस, जो ऊपर पहुंच जाएगा हमारा, ऊपर पहुंच गया, ठीक है ना। तो इस चार से जब इस अट्ठाईस को हम डिवाइड करते हैं तो कितनी बार होगा सात बार, और सात या इक्कीस, और चौदह से कितने हुआ सात दूनी चौदह, तीन दूनी छः, तो हमारा कितना आ गया एक सौ पचास गुना अट्ठाईस और बटे में कितना इक्कीस में से छः गए तो पंद्रह बचता है, तो इसको इससे डिवाइड करो कितनी बार दस बार, तो वो आंसर कितना आ गया संख्या हमारी दो सौ अस्सी होगी। ठीक ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक विद्यार्थी को किसी संख्या को सत्ताईस से गुना करने के लिए कहा गया, त्रुटिवश उसने उसे बहत्तर से गुना कर दिया, यह उत्तर सही उत्तर से एक सौ चार सौ पाँच अधिक है, तो वह संख्या क्या है, बिल्कुल सेम ऐसे ही, तो चार सौ पाँच को ऊपर रखो जितना भी कम या अधिक दिया हुआ है, ठीक है ना, और बड़ी में से छोटी संख्या को आप घटा दो तो कितना आ जाएगा चार सौ पाँच बटे तो कितना बहत्तर में से पैंता सत्ताईस गए कितना बचा पैंतालीस, और पैंतालीस से कितनी बार कट जाएगा हमारा नौ बार, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, very very most important question है ये, जो एग्जाम में लगभग पूछा ही जाता है कि कुछ मिठाइयाँ एक सौ पिछहत्तर बच्चों में बराबर बराबर वितरित की जानी थी, परंतु 35 बच्चों के अनुपस्थित रहने के कारण प्रत्येक बच्चे को चार मिठाइयाँ अधिक मिली, तो कितनी मिठाइयाँ जो है उस कॉलेज में या उस विद्यालय में बांटी गई। देखो टोटल बच्चे कितने थे, 175 बच्चे थे, तो गए कितने नहीं, 35 बच्चे नहीं गए, तो गए फिर कितने गए, तो 140 गए, जो संख्या गुना में आएगी। अब गए कितने नहीं थे, 35, जो नहीं गए थे उनको आप बटे में लिखो, जो अनुपस्थित होगा उसको बटे में। और कितनी मिठाइयाँ अधिक मिली सब बच्चों को, चार मिठाइयाँ, तो उसे ऊपर गुना में, तो 35 चौका 140 और चार चौक सोलह, तो 175 गुना चार चौक सोलह, तो कितना होगा, सोलह पंजे अस्सी और सोलह सत्ते एक सौ बारह आठ बीस और कितना होगा अट्ठाईस, तो अट्ठाईस सौ मिठाइयाँ जो है वहाँ पे वितरित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कुछ एक विद्यालय में खेल दिवस पर प्रत्येक कतार में तीस छात्रों को खड़ा करने पर ती सोलह कतारें बनती हैं। यदि प्रत्येक कतार में चौबीस छात्रों को खड़ा करें तो कितनी कतारें बनेंगी। देखो जो हमने पहले कितने खड़े करे तीस, तो कितनी कतारें बन रही हैं हमारी सोलह, तो मतलब एक लाइन में तीस बच्चे हैं तो सोलह में कितनी हो जाएगी, तो आपस में गुना हो जाएगी। फिर उसने कहा कि हम तीस ना खड़े कर कर कितने करेंगे हम चौबीस, तो चौबीस से हम भाग कर देंगे तो टोटल हमारी जो है संख्या आ जाएगी। तो आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस और तीन से तीस को दस बार और दस दूनी कितना हो गया बीस, तो बीस हमारी इसमें कतारें बनेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ कुछ छात्रों ने एक पिकनिक मनाने की योजना बनाई जिसमें जो पाँच हज़ार रुपये खर्च करना मतलब खर्च होने थे, तो जितना भी खर्च होना था उसे ऊपर लिख दो, लिख दिया ना। तो परंतु पांच विद्यार्थियों के ना जा पाने के कारण प्रत्येक सदस्य को पचास रुपये एक्स्ट्रा देने पड़े या उनका खर्च बढ़ गया। तो पिकनिक पर कितने छात्र गए, देखो जितने बच्चे नहीं गए उसे तो हम बटे में ही लिखेंगे, और जितना उनका अतिरिक्त उन्हें पैसे देने पड़े, कितने देने पड़े पचास, तो उससे हम इसे भाग कर देंगे तो हम बच्चों की संख्या आ जाएगी, कितना होगा ये आ जाएगा हमारे यहाँ से पचास से कितनी बार कट जाएगा सौ बार, और पाँच से सौ कट जाएगा कितनी बार बीस छात्र, मतलब जो छात्र कितने गए हमारे वहाँ पर बीस छात्र गए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गणतंत्र दिवस पर साढ़े चार सौ बच्चों में एक समान मिठाई बांटी जानी थी, परंतु उस दिन एक सौ पचास बच्चों के अनुपस्थित रहने के कारण प्रत्येक बच्चे को तीन मिठाइयाँ अतिरिक्त मिली, तो कितनी मिठाइयाँ बांटी गई। देखो साढ़े चार सौ बच्चे थे तो अतिरिक्त मिठाइयाँ मिली, जब पहले वाले सवाल में कितना था चार मिठाइयाँ अधिक मिल रही थी ना, तो उसको भी गोने में रखा था, जितनी अतिरिक्त मिली उसे रखो ऊपर, और जितने नहीं गए अनुपस्थित, कितने अनुपस्थित हैं एक सौ पचास, तो एक सौ पचास से भाग कर दो, कितना आ जाएगा पचास तिया एक सौ पचास तिया कितना साढ़े चार सौ और तीन तिया नौ, तो नौ जो है वो मिठाइयाँ अतिरिक्त मिल, मिली उन्हें बच्चों को, तो नौ मिठाइयाँ अतिरिक्त मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी विद्यालय के सभी छात्रों को चौवन छात्रों की एक एक पंक्ति में खड़ा किए जाने पर तीस पंक्तियां बनती हैं। यदि उन्हें पैंतालीस छात्रों की एक एक पंक्ति में खड़ा करें तो कितने मतलब कितनी पंक्तियां बनेंगी। तो वही पहले तरह का क्वेश्चन है। तो चौवन गुना तीस और बटे में हमारा कितना फोर्टी फाइव। तो इसे नौ से काट दो, नौ पंजे पैंतालीस, नौ छिक्का चौवन और पाँच छंग तीस, छः छंग छत्तीस, तो छत्तीस हमारी पंक्तियां बनेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति के पास कुछ गाय तथा कुछ मुर्गे हैं। Very very most important question है दोस्तों। तो यदि इनके पास सिरों की संख्या अड़तालीस तथा पैरों की संख्या एक सौ चालीस हो तो उसके पास कितने मुर्गे हैं। देखो मुर्गे तो मुर्गे हैं और उसके पास गायें हैं, तो इसमें देखो जो अंत थोड़ा सा जो अंतर होता है किस पे होता है कि पैरों का अंतर होता है। तो हमारे पास जो गायें होती है उसके कितने पैर होते हैं, चार पैर होते हैं, और जो मुर्गे होते हैं उसके कितने होते हैं, दो पैर होते हैं। तो हम क्या करते हैं, मुर्गी जिसकी भी वो संख्या पूछता है उसकी संख्या पूछा तो उसने यहाँ पर रखो सिरों की संख्या, तो सिरों की संख्या और यहाँ पर जो विपरीत पैर से गुना कर देते हैं दोस्तों, तो विपरीत पैर से और माइनस जितने भी हमारे इसमें पैरों की संख्या है, पैरों की संख्या और बटे में दो, क्यों दो, हमारा दो तरह के वे जीव हैं। तो जैसे उसने कहा मुर्गों की, तो सिरों की संख्या कितनी है अड़तालीस, और मुर्गी के पैर कितने होते हैं दो, तो हमें विपरीत से करना पड़ेगा, तो गाय के कितने होते हैं चार, और माइनस का एक सौ चालीस बटे दो, तो कितना हो गया अड़तालीस चौका एक सौ बानवा और बटे एक सौ गुना माइनस में एक सौ चालीस बटे दो, तो कितना होगा बावन बटे दो डिवाइड बाई कितना होगा ट्वेंटी सिक्स। तो हमारे उस व्यक्ति के पास जो है मुर्गी कितनी थी, वह छब्बीस मुर्गियां थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक मैदान में कुछ बत्तख तथा और बकरे हैं, तो कुल मिलाकर सतहत्तर सिर तथा दो सौ चौबीस पैर हैं। तो बकरों की संख्या, बकरों मतलब बकरी या बकरे बात एक चार पैर है ना, तो बकरे, तो उसने पूछा बकरों की संख्या, तो बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है ना। तो हमारा जो है सिर कितने हैं इसमें सतहत्तर, तो बकरे के पैर कितने होते हैं दो, बत्तख के कितने होते हैं वो सॉरी बकरे के पैर होते हैं चार, बत्तख के होते हैं दो, तो विपरीत पैरों से गुना करें तो किससे करेंगे हम दो से, और माइनस कितना दो सौ चौबीस और बटे में कितना हमारा दो, तो गुना कर दो, सात दूनी चौदह, को चार कहाँ से लगा एक, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, और माइनस का दो सौ चौबीस और बटे में दो, तो इसे घटा दो तो चार में से चार तो जा नहीं सकता, तो कितने बचे जीरो, और यहाँ पे कितना है हमारा दो, यहाँ पाँच है ना तो छोटी संख्या है, तो कितना होगा बारह में से पाँच गया बचा हमारा सात और बटे में दो, तो डिवाइड बाय कितना आ गया पैंतीस। देखो दोस्तों इसमें प्लस और माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ता, बस हमें संख्या निकालनी है। तो हमारी जो संख्या होगी वो बकरों की जो संख्या हो गई, तो बकरों की संख्या वो होगी पैंतीस। अगर वो पूछता है बत्तख की, तो बत्तख की हमें पता है कि जब टोटल सिर कितने हैं सतहत्तर और पैंतीस हमारे जब बकरों की संख्या आ गई तो इसे घटा देंगे, तो देखो सात में से पाँच गया कितना बचा दो, और सात में से हमारा तीन गया तो कितने बचे चार। तो अब यहाँ पे देखो बकरों की संख्या कितनी आ गई हमारी पैंतीस, पैंतीस और बत्तख की कितनी आ गई हमारी बयालीस। अब दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो पैंतीस प्लस का बयालीस क्या सतहत्तर बैठता है नहीं बैठता, और टोटल हमारे पास कितने थे सतहत्तर सिर थे, क्योंकि सिर जितनी सिर होंगे उतनी तो हमारे पशु होंगे इसमें। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पार्टी में पार्टी में दस व्यक्तियों ने भाग लिया, प्रत्येक व्यक्ति ने प्रत्येक व्यक्ति से हाथ मिलाए तो कितनी बार जो है वह हमारे हाथ मिले। तो देखो इसका एक फॉर्मूला होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारा इसका फॉर्मूला होता है एन अपॉन टू और एन माइनस का वन, तो इसका एक फॉर्मूला होता है। देखो एन की जगह मतलब जो संख्या उसमें दी है कितना दस और बटे में दो और गुना एन माइनस का वन, तो कितना होगा हमारा, जब इसको डिवाइड कर देंगे कितना पाँच, तो पाँच गुना नौ और नौ पंजे हमारा पैंतालीस होता है। तो कितनी बार हाथ मिले हमारे पैंतालीस बार हाथ मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट है हमारा, यदि एक पार्टी में प्रत्येक व्यक्ति ने एक गिफ्ट दिया, प्रत्येक व्यक्ति को प्रत्येक को मतलब गिफ्ट दिया, यदि कुल गिफ्टों की संख्या नब्बे थी तो पार्टी में कुल कितने व्यक्ति गए। देखो इसके लिए भी एक फॉर्मूला होता है, बहुत ही आसान है, शॉर्ट ट्रिक से भी कर सकते हैं। एन इंटू एन माइनस का वन और बराबर जो यहाँ पर संख्या ले लो, चलो जो क्वेश्चन में संख्या दी होगी उसे लिखते हैं। देखो अब यहाँ पे n, इसके अंदर मैंने गुना कर कितना हो गया एन स्क्वायर माइनस का एन और बराबर संख्या कितनी है हमारी नब्बे है। अब इस नब्बे को मैं इधर लेकर आता हूँ, एन स्क्वायर माइनस का एन, और जब इधर आएगा तो माइनस में आ जाएगा ना, और बराबर कितने के जीरो के। तो अब देखो इसके गुणांक में हमारा कितना एक है, तो इसकी गुणा हम करते हैं, हम क्या अचर पद में करते हैं, तो कितना हो गया नब्बे का नब्बे। तो इस एन के ऐसे फैक्टर करो कि हमारा गुना करके तो नब्बे आए और घटाकर हमारा कितना आए वो एक आ जाए। तो दस दस नम नब्बे है, तो हम क्या करेंगे इसमें एन स्क्वायर माइनस का माइनस का टेन और ये होगा टेन माइनस का वन और इंटू में एन माइनस का नब्बे है बराबर जीरो के। तो एन स्क्वायर माइनस का जब इसको अंदर गुना करेंगे तो टेन एन और प्लस का नाइन एन और प्लस माइनस का, सॉरी ये माइनस का हो जाएगा कितना, नब्बे बराबर जीरो के। तो इन दोनों में हम कॉमन देखते हैं, कॉमन ऐसा लो जो दोनों हमारे कोष्ठ में जो संख्या है वो बिल्कुल सेम आए। तो यहाँ से मैंने n कॉमन ले लिया तो n माइनस का कितना बचा टेन, क्योंकि जब ये n बाहर चला गया इसमें से n आ गया तो एक n बचा, यहाँ से जब ये n बाहर आ गया तो कुछ नहीं बचा ना, तो टेन बचा। फिर प्लस का हमने यहाँ से नौ कॉमन लिया तो n माइनस का टेन बराबर जीरो के। तो इन दोनों में हमारा क्या कॉमन है, अब देखो n माइनस का टेन और और n प्लस का नाइन और बराबर जीरो। तो जब बराबर में कोई संख्या हो तो प्लस वाली जो होती है कोष्ठ में उसे छोड़ देते हैं, तो माइनस वाली होती है तो बराबर से दस चल जाती है, तो कितना आ गया हमारा दस, ठीक है ना। तो इसका एक शॉर्ट फंडा भी है, देखो इसका शॉर्ट फंडा ये है, जैसे मान लिया एन, एन माइनस का वन बराबर की जो संख्या दी हुई है इसको हम शॉर्ट ट्रिक से भी कर सकते हैं। तो एन और एन माइनस का वन बराबर कितना नब्बे है, हमने इस नब्बे के फैक्टर करे तो दस नम नब्बे है। तो अब मैंने इसमें से जो देखो इस संख्या को नब्बे को मैंने इस नौ को मैंने इसमें रखा तो नौ और गुना नौ में से एक गया कितना बचेगा आठ, तो कितना आ गया नौ अट्ठे बहत्तर। तो इस नब्बे के बराबर नहीं आ रहा, तो मैंने क्या रखा फिर इसमें दस रखा, तो दस और दस में से एक गया कितना नौ, तो कितना बच गया नब्बे, जो हमारा इस नब्बे के बराबर आता है। तो इस शॉर्ट ट्रिक से भी हम इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। जो देखो अगर दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा बताएं। और नेक्स्ट जो आपका चैप्टर होगा वो संख्याओं पर आधारित होगा। और रेलवे से जो भी रेलवे की पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर वैकेंसी निकली हैं, आप बेफिक्र रहिए, आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन होंगे, शॉर्ट ट्रिक से बताऊँगा मैं आपको, आप परेशान मत होना। प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना, ठीक है दोस्तों। अगर कुछ वीडियो में कुछ कमी रह गई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके मुझे बता देना, ताकि मैं अगली वीडियो में उस कमी को, मैं अपनी कमी को सुधार सकूं, ठीक है दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।